हेलो बेटा, in this video I will start exercise 3.5 of NCERT 6 maths. देखो बेटा, इस वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले divisibility rules जो हमने वैसे तो फिफ्थ में किए हुए हैं। एक्चुअली आपका जो चैप्टर नंबर थ्री है ना सिक्स्थ का, वो फिफ्थ का चैप्टर फाइव है, चैप्टर फोर है। चैप्टर थ्री सिक्स्थ का फिफ्थ टुगेदर विद का चैप्टर नंबर फोर है। आपने जो कुछ उस चैप्टर में किया था वो सभी इसमें रिपीट हो रही हैं। स्टिल चलो आपको सिक्स के लिए हेल्प हो जाएगी, आई रिपीट। देखो, if a number is divisible by another number then it is divisible by each of the factors of that number. अभी हमने इसमें किया ही था, अभी 3.4 के लास्ट क्वेश्चन में किया था ना पिछली वीडियो में, दैट अगर नंबर 12 से डिविजिबल है तो उसके फैक्टर से भी डिविजिबल होगा। This is the thing. अगर एक नंबर किसी नंबर से डिविजिबल है then it is divisible by each of the factors of that number. उस नंबर के सभी फैक्टर से भी डिवाइड होएगा। दूसरा हमने किया था, if a number is divisible by two co prime numbers, co prime number से अगर कोई नंबर डिविजिबल है then it is divisible by their product also. ये भी हमने 3.4 का ये वाला सेकंड लास्ट क्वेश्चन था, हमने किया था कि अगर 5 और 12 से नंबर डिविजिबल है तो इनकी प्रोडक्ट मतलब 60 से भी डिविजिबल होगा। 5 प्राइम नंबर है ना, ये को प्राइम है, आपस में डिवाइड नहीं होते। जैसे 6 का divisibility rule 2 और 3 दोनों को प्राइम है, इस, इस, इसी चीज को। और ये वाले दो डिफरेंट है। ये चीज क्या है, if two given numbers are divisible by a number, अगर कोई दो नंबर एक नंबर से डिवाइड होते हैं तो उनका सम मीन्स उन दोनों को प्लस कर दोगे तो वो भी डिवाइड होगा उसी नंबर से। ऐसे ही अगर दो नंबर किसी अनदर नंबर से डिवाइड होते हैं तो उनका डिफरेंस, मतलब अगर उनको माइनस करोगे तो उसका डिफरेंस भी सेम नंबर से डिवाइड होएगा। फॉर एग्जाम्पल 16 और 20 दोनों 4 से डिविजिबल है, दोनों को प्लस कर देंगे, प्लस करके क्या आ गया, 16 और 20 को प्लस करेंगे 36 आंसर में आएगा। ये देखो इधर लिखा है 36, तो 36 भी 4 से डिवाइड होगा। ऐसे ही अगर 35 और 20 दोनों 5 से डिविजिबल है तो दोनों को माइनस करो, 15 आंसर में आया, 15 भी 5 से डिवाइड हो, डिवाइड होगा। ये दो प्रॉपर्टीज का ये मतलब है। इसके बाद है prime factorization, ये भी आपने फोर्थ में करी हुई है, सॉरी फिफ्थ में फोर्थ चैप्टर में करी हुई है prime factorization. उसमें एलसीएम एचसीएफ सब कुछ आपने किया हुआ है। तो prime factorization क्या होती है, जब हम नंबर्स को प्राइम फॉर्म, प्राइम नंबर्स की मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिखते हैं तो that is called prime factorization. हमने दो तरह से की थी, एक फैक्टर ट्री मेथड में फिफ्थ के चैप्टर फोर में एक फैक्टर ट्री मेथड किया था और एक हमने ऐसे किया था। ये आपने फोर्थ में भी कर रखी है। वैसे इसमें क्या कंडीशन होती है कि आपने प्राइम नंबर्स ही लेने हैं डिवीजन के लिए। बेटा यहाँ पे आपको अगर आपने मेरे कहने पे फिफ्थ में प्राइम नंबर्स लर्न किए थे तो आपको अभी बहुत हेल्प करेंगे। ये प्राइम नंबर्स ही लेने होते हैं और divisibility rule आपको याद रखने हैं। वो भी आपका जो एक्सरसाइज इस चैप्टर की एक्सरसाइज 3.3 है वो आपकी फिफ्थ क्लास की फोर बी है। डिविजिबिलिटी रूल सारे उसमें हैं, मैंने प्लेलिस्ट में वो भी ऐड कर दी हुई हैं। You can go there to revise your divisibility rules. ठीक है, तो हमने पहले डिविजिबिलिटी रूल लगा लगा के चेक करना है कि नंबर डिवाइड हो रहा है। चलो उस पर आते हैं, पहले हम एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन तो ऑरल है बेटा, ट्रू फॉल्स ही है। A number is divisible by three, it must be divisible by nine. False है, नंबर थ्री से डिवाइड है तो उससे बिगर नंबर से डिवाइड नहीं होता, नाइन से डिवाइड होता तो इसके फैक्टर से डिवाइड हो जाता। समझ रहे हो ना, हमने यही कहा था ना, अगर कोई नंबर किसी नंबर से डिवाइड होता है तो वो इसके फैक्टर से डिवाइड होएगा, बट इसके फैक्टर में नाइन नहीं आता तो ये फॉल्स है। If a number is divisible nine by nine, it must be divisible by three. हाँ, अगर नंबर नाइन से डिवाइड हो रहा है तो वो थ्री पे भी डिवाइड होएगा। नाइन के फैक्टर देखो, थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, तो यस ये ट्रू हो गया। A number is divisible by eighteen if it is divisible by three and six. Eighteen से कब डिवाइड होगा? अगर उसके फैक्टर्स थ्री और सिक्स दोनों से डिवाइड होगा तो वो एटीन से भी डिवाइड होएगा। This is a number is divisible by eighteen if it is divisible by three and six both. यहाँ पे पर ये को प्राइम नंबर्स नहीं है, थ्री और सिक्स को प्राइम नहीं है। क्यों नहीं है? थ्री इंटू टू सिक्स होता है ना, कॉमन नंबर थ्री है दोनों में, तो इसका ये इसलिए फॉल्स हो गया। If a number is divisible by nine and ten both, nine और टेन दोनों से डिवाइड होता है, then it will be divisible by ninety also. यहाँ पे ट्रू है क्योंकि नाइन और टेन दोनों आपस में को प्राइम है, इनका कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं है। ठीक है, नाइन और टेन को प्राइम है तो ये नाइन्टी से भी डिविजिबल होगा। If two numbers are co prime, अगर दो नंबर को प्राइम होते हैं, at least one of them must be a prime number. ये फॉल्स है, ज़रूरी नहीं है कि अगर नंबर को प्राइम है तो दोनों में से कोई ना कोई प्राइम होएगा ही होएगा। नो, जैसे फोर एंड फिफ्टीन, अब दोनों कॉम्पोजिट नंबर है बट ये को प्राइम है, दोनों एक टेबल पे डिवाइड नहीं होते। ठीक है, all the numbers which are divisible by four must be divisible by eight. अगर फोर से डिविजिबल हैं तो फोर के फैक्टर्स से डिविजिबल होंगे वन एंड टू से, ना कि एट से। तो दिस इज फॉल्स। कंफ्यूज नहीं होना, बस ये जो हमने चार रूल्स यहाँ पे लिखे हैं ना उनको माइंड में रखना है, तो आप कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। नंबर किसी नंबर के फैक्टर से डिविजिबल होता है, अगर फैक्टर से डिविजिबल है तो वो उसके प्रोडक्ट से डिविजिबल होता है। बस दो ही रूल्स हैं जो दिमाग में रखने हैं। All the numbers which are divisible by eight must be divisible by four, true. इसके फैक्ट एट से डिविजिबल है तो इसके फैक्टर से भी डिविजिबल होगा, मतलब फोर उसका फैक्टर है, फोर से भी डिविजिबल होगा। If a number is exactly divides by two number separately, दो अलग अलग नंबर से अगर नंबर डिवाइड होता है, it must be exactly divisible by their sum. वो हमने अभी किया ना, अगर कोई नंबर Exactly divides two number, दो नंबर्स को एग्जैक्टली डिवाइड करता है तो वो उसकी सम को भी डिवाइड करेगा। If a number exactly divide the sum of two number it must be exactly divisible by number separately. उल्टा नहीं हो सकता। ये नहीं कि अगर सम को डिवाइड कर रहा है तो वो बाकी उसके टुकड़ों को भी डिवाइड करेगा, नो। अगर अलग अलग नंबर्स को डिवाइड कर रहा है तो उसकी प्लस को भी डिवाइड करेगा, दोनों तरह से नहीं होगा। ठीक है बेटा, ये आपका फैक्टर ट्री इजी वे में है। यहाँ टेन बनाना क्या आएगा, फाइव टू ज़ा टेन। ये उसने फैक्टर्स बना के दे दिए। सिक्स क्या आएगा, थर्टी टू ज़ा सिक्सटी। फिर थर्टी के फैक्टर्स बनाए टेन थ्री ज़ा थर्टी, टेन के फैक्टर्स बनाए फाइव टू ज़ा ten. Hope it is clear to you all. आगे है which factors are not included in prime factorization of a composite number. Prime factorization में मैंने आपको फिफ्थ में भी बताया था क्या क्या काउंट नहीं होता। वन, वन कभी भी prime factorization में काउंट नहीं होता। एंड नंबर इटसेल्फ, जिस नंबर की हम prime factorization कर रहे हैं वो भी कभी नहीं लेते हम बीच में। फैक्टर्स में लेते हैं, प्राइम फैक्टर्स में नहीं लेते। प्राइम फैक्टर्स में सिर्फ प्राइम नंबर्स ही आते हैं, कीप that in mind. तो मैंने ये इसका आंसर लिख दिया था वन एंड नंबर इटसेल्फ। ये अभी आपको मैं क्लास वर्क दिखाऊंगी तो आपको पता चल जाएगा, किस अगले क्वेश्चन पे दिखाती हूँ। Write the greatest four digit number and express it in terms of the prime factors. Greatest four digit number लेना है और उसको प्राइम फैक्टर्स में शो करना है। ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर, अब यू कैन टेल मी क्या होता है। Greatest four digit number will be four times nine. फिर हमने उसके प्राइम फैक्टर्स बनाए। प्राइम फैक्टर्स अब टू पे ये डिवाइड नहीं होता, तो प्राइम फैक्टर क्या है, थ्री पे डिवाइड होगा। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री ज़ा नाइन, थ्री ज़ा नाइन, थ्री ज़ा नाइन, सॉरी। अब ये थ्री पे फिर से डिवाइड होगा, थ्री वन ज़ा थ्री, वन ज़ा थ्री, वन ज़ा थ्री, वन ज़ा थ्री। अब यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, इलेवन से डिवाइड हो रहा है बट जीरो बीच में आएगी। देखो one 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 divided by eleven, one ज़ा इलेवन, वन नीचे आएगा नहीं जाएगा, वन जीरो ज़ा जीरो, फिर वन नीचे आया, वन वन ज़ा इलेवन, वन ज़ा इलेवन, तो वन जीरो वन आंसर में आएगा। वन जीरो वन जो है वो प्राइम नंबर है, तो यहीं पे prime factorization इसकी स्टॉप हो जानी है। अब three into three eleven into one zero one, these are the answers. Hope it is clear to you all. बेटा एक क्वेश्चन इसका और कराती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, वीडियो नहीं तो बहुत लंबी हो जाएगी। राइट द ग्रेट, ये हो गया, write the smallest five digit number and express it in the form of prime factors. Smallest five digit number क्या आएगा, वन के साथ फोर जीरोस। अब ये इवन नंबर है, टू पे डिवाइड होते जाना है इसने, इवन नंबर है यहाँ तक। उसके बाद फाइव पीछे आ गया। divisibility rule फाइव का आपको पता है, जीरो फाइव लास्ट पे होना चाहिए, तो वो फाइव से भी डिविजिबल होता है, तो उसकी prime factorization लास्ट में लिख देनी है, दैट्स इट। बाकी बेटा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कराती हूँ। Till then take care, bye bye.